हेलो दोस्तों, कैसे हो आप? तो दोस्तों आज बना रहा हूँ मैं मछली। आप देख सकते हैं कितनी बढ़िया मछली है। तो दोस्तों ये मछलियाँ उत्तराखंड के पहाड़ी क्षेत्रों में पाई जाती है और बहुत ही टेस्टी होती है और इनमें बहुत ही ज़्यादा प्रोटीन पाया जाता है। तो चलो दोस्तों, इनकी मैंने कटिंग कर ली है, अच्छे से मैंने धो के काट दिए हैं। तो आप देख सकते हैं काफ़ी छोटे छोटे पीस मैंने काट रखे हैं मछलियों के। चलो दोस्तों बनाना स्टार्ट करते हैं। तो ये यहाँ पे चूल्हे में आ, मैंने आग जला के तैयार कर रखी है और इसमें रख दूंगा मैं कढ़ाई और कढ़ाई को अच्छे से गर्म कर दूंगा। और कढ़ाई मैंने गर्म कर लिया है, इसमें डाल दिया मैंने तेल और ये मैंने यहाँ पे तेल डाल दिया है। और मैंने यहाँ पे कुछ टमाटर काट रखा है, प्याज काट रखा है, धनिया काट रखा है और आप देख सकते हैं मछलियाँ भी हमारी कट की तैयार हैं। तो दोस्तों तेल हमारा अच्छे से गर्म हो गया है। अब इसमें डालूँगा दोस्तों मैं प्याज बारीक कटा हुआ, आप देख सकते हैं दोस्तों, और इसको अच्छे से भून देंगे, बढ़िया से ब्राउन कर देंगे। तो दोस्तों पहले से हमारा प्याज अच्छे से ब्राउन हो गया है, आप देख सकते हैं दोस्तों। और ये हमारा प्याज अच्छे से ब्राउन हो गया है। इसमें डालेंगे हम टमाटर और ये मैंने यहाँ पे टमाटर डाल दिया है और इसको भी अच्छे से अब ब्राउन कर देंगे। तो इससे पहले डालेंगे दोस्तों इसमें हम हल्का सा नमक, जिससे कि हमारा प्याज टमाटर अच्छे से सॉफ्ट हो जाएंगे और अच्छे से ग्रेवी तैयार हो जाएगी। तो दोस्तों इसमें डालेंगे हम जिंजर गार्लिक का पेस्ट। ये मैंने यहाँ पे एक अदरक लहसुन का पेस्ट लिया है और इसको भी मैं यहाँ पे डाल दूँगा और अच्छे से भून दूँगा। और ये मैंने यहाँ पे अच्छे से भून दिया है। अब इसमें डालूँगा मैं एक पैकेट और किचन किंग, और ये मैंने यहाँ पे किचन किंग डाला और हल्के से मिक्स मसाले डाल दूँगा और इनको मैं अच्छे से भून दूंगा। आप देख सकते हैं दोस्तों हमारी ग्रेवी कितनी अच्छे से तैयार हो रही है। तो दोस्तों इसमें डालेंगे हम थोड़ा सा पानी और ये मैंने यहाँ पे पानी डाल दिया है, इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे। तो दोस्तों जो मैं बना रहा हूँ यहाँ पे ये मच्छी बना रहा हूँ और पहाड़ी स्टाइल में बना रहा हूँ और पहाड़ी मछली भी है, बहुत ही टेस्टी होती है। दोस्तों हमारी ग्रेवी तैयार हो गई है, आप देख सकते हैं कितनी बढ़िया ग्रेवी तैयार हुई। तो इसमें डाल दिया है दोस्तों मैंने पानी, और पानी मैंने यहाँ पे डाल दिया है और इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे। तो दोस्तों पानी डालने के बाद इसको हम अच्छे से एक बार उबाल देंगे। तो जैसे ही हमारा जैसे ही हमारी ग्रेवी उबल जाएगी, आप देख सकते हैं। तो पहले से आप देख सकते हैं हमारी ग्रेवी काफ़ी अच्छे से उबल रही है। तो दोस्तों इसमें डालेंगे अब हम मच्छी, जो मैंने यहाँ पे काट के रखी हुई है। मच्छी हमें पहले नहीं डालनी है, नहीं तो गल जाएंगी। मच्छी बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट होती है। तो जैसे ही हमारी ग्रेवी तैयार हो जाएगी इसमें डाल देंगे हम मच्छी।
और दोस्तों ये पहाड़ी स्टाइल है, पहाड़ी स्टाइल से मैं बना रहा हूँ। तो आप देख सकते हैं दोस्तों पहले से हमारा मच्छी की जो करी है काफ़ी अच्छी लग रही है। अब इसको दोस्तों हम एक चाकू की मदद से ऊपर से नीचे पलट देंगे। तो आप देख सकते हैं दोस्तों कितनी बढ़िया हमारी मच्छी की करी बन रही है। आप देख सकते हैं दोस्तों। दोस्तों लाइक करना, शेयर करना, कमेंट्स करना कैसी लगी। और ये डाला मैंने ऊपर से धनिया बारीक कटा हुआ। तो दोस्तों हमारी मच्छी की करी तैयार है पहाड़ी स्टाइल में।